तो गाइस सबसे पहले मैं यहाँ पे अपना मैच स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने स्टार्ट बटन पे क्लिक कर दिया है और यहाँ पे जो टीम हमारे हैं वो भी मैच हो चुके हैं और यहाँ पे गेम हमारा स्टार्ट हो चुका है। अब जो हमारे में पहले प्रॉब्लम आती थी, जो लोडिंग स्क्रीन पर अटक जाता था, अब वो हमारे में प्रॉब्लम नहीं आ रही है। विद प्रूफ मैं आपको दिखा रहा हूँ और सॉल्यूशन क्या है वो भी आगे इस वीडियो में बताऊँगा, तो वीडियो में बने रहिएगा, ठीक है। और इसके तौर पे मैंने ऊपर स्क्रॉल करके आपको टाइमिंग भी दिखा दी। अगर आप सोच रहे हो वीडियो कट करके तुमने कहीं से वो कर दिए, ये कर दिया, आप टाइमिंग देख सकते हो ग्यारह चौदह हो रहे हैं यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए मैं मैच में एंटर हो चुका हूँ, ठीक है। तो ये मैच में मैं सक्सेसफुल एंटर हो गया हूँ। अब इसको मैं एग्जिट करके आपको दूसरे मैच में दोबारा से एंटर होकर दिखाता हूँ, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे मैंने एग्जिट कर दिया है मैच को और यहाँ पे दोबारा से मैं यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पे देखिए मैच मेकिंग मेरी हो गई है। मैच मेकिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं आई। टाइमिंग आप ऊपर देख सकते हो, बार बार स्क्रॉल करके दिखा रहा हूँ। और गेम एंटर करने में भी मेरे को कोई दिक्कत नहीं आ रही है, Server problem कुछ भी नहीं आ रही, ना नेटवर्क इशू आ रहा है, ना पिंग इशू आ रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊँगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं हम कि हमारा जो गेम है, हमारा जो है वो ऑन स्टार्ट हो गया है और मैच भी यहाँ स्टार्ट हो गया है, ठीक है। तो ये तो रही नॉर्मली रैंगल की बात, जो भी रैंक्ड गेम हम खेलते हैं, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे डेथ मैच भी स्टार्ट कर दिखाता हूँ, क्योंकि बहुत सारे बंदों को डेथ मैच में भी प्रॉब्लम आ रही है कि यार हमारा डेथ मैच भी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैं चला जाता हूँ और डेथ मैच यहाँ पर मैं एरिना डेथ मैच यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, टीम डेथ मैच, और यहाँ पे मैं स्टार्ट कर देता हूँ। और यहाँ आप देख सकते हो कि मेरा डेथ मैच भी तुरंत स्टार्ट हो गया है, कोई भी मेरे को प्रॉब्लम नहीं है, ना सर्वर की दिक्कत आ रही है, ना मेरे को पिंग की दिक्कत आ रही है, ना मेरे को कनेक्शन की दिक्कत आ रही है। तो आज की इस वीडियो में मैं इसी चीज़ का आपको सॉल्यूशन बताऊंगा। और अगर आप जियो यूज़र हो तो ये तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है। और अगर और भी कोई आप सिम यूज़ कर रहे हो तो उसके भी मैं सॉल्यूशन आपको बताऊंगा। आप कमेंट करके बताइएगा कि आप कौन सा सिम यूज़ कर रहे हो, तो मैं अगली वीडियो उस नेटवर्क के ऊपर बना दूंगा। तो यहाँ पर आप हमारा पिंग देख सकते हैं, यहाँ पर चालीस का हमारा पिंग आ रहा है। कभी कभार थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है, बावन हो जाता है, लेकिन स्टेबल अगर बात करें तो पचास चालीस इतने तक हमारा पिंग जो है वो रहता ही रहता है, ठीक है गाइस। कभी कभार आपको नब्बे भी देखने के लिए मिल सकता है, लेकिन वो तो आपको पता है कि हर किसी में, क्योंकि हम मोबाइल नेटवर्क के ऊपर खेल रहे हैं। और जो वीडियो बनती है, कोई बताता है कि बीस एम एस पिंग में खेली ये वो, तो गाइस देखिए वो उनका डब्लू लेन वाईफाई कनेक्शन उन्होंने लगवा रखा होता है, सौ सौ एम बी पर इस से मिनट की स्पीड आती है, तो उनका आप हटा दीजिएगा। अगर आपको भी बीस एम बी चाहिए, बीस एम एस का पिंग चाहिए, तो आप भी फिर पैसे खर्च करके लगवा सकते हैं। लेकिन हम मिडिल क्लास लोग हैं, हम इतना पैसा नहीं खर्च कर सकते, हम तो अपने मोबाइल नेटवर्क से ही खुश हैं। तो गाइज़ देखिए, अब ये चीज़ सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है, अगर आपके में पिंग प्रॉब्लम आ रही है, Server problem आ रही है, network problem आ रही है, अनेबल टू एंटर हो गेम के अंदर, गेम नहीं खेल पा रहे हो, मैच नहीं खेल पा रहे हो, अगर बेशक मैच स्टार्ट भी हो जाता है, चालीस एम ओ देखने के मिलती है, ग्लिच देखने के लिए मिलता है, बग देखने के लिए मिलता है, हाई पिंग देखने के लिए मिलता है, तो आपको करना क्या होगा, अगर आप जियो का सिम यूज़ कर रहे हो तो जो मैं सेटिंग बता रहा हूँ आपको वैसी सेटिंग करनी पड़ेगी। और अगर कोई और सिम यूज़ कर रहे हो तो आप कमेंट करके बता देना, नेक्स्ट वीडियो में उस सिम के ऑपरेटर के ऊपर बना दूंगा। तो गाइस देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले गाइस आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में चले जाना है और यहाँ पे सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको SIM card and mobile network का जो ऑप्शन दिख रहा है इसके ऊपर आपको टैप कर देना है, ठीक है। उसके बाद आप जियो का सिम यूज़ करें, मैं जियो का सिम यूज़ कर रहा हूँ तो यहाँ पे जियो फोर जी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, या और भी कोई अगर आप सिम यूज़ कर रहे हो तो कमेंट करके मेरे को बता देना, नेक्स्ट वीडियो उस टॉपिक के ऊपर हो जाएगी। तो यहाँ पे हालाँकि हालाँकि ये वीडियो जो है जियो यूज़र्स के लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल है, तो हम जियो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको एक्सेस पॉइंट नेम्स का यहाँ पे ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा होगा, तो आपको एक्सेस पॉइंट नेम्स के ऊपर टैप कर देना है। टैप करने के बाद यहाँ पे एकदम नीचे देखिएगा तो नीचे आपको न्यू APN करके यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक प्लस की बटन, इसके ऊपर आपको क्लिक करके एक नया APN बना लेना है, ठीक है। अब इसमें आपको फिल क्या करना है ये मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे जो मैं पर्सनली APN यूज़ कर रहा हूँ मैं वही आपको बताने जा रहा हूँ, कोई फालतू APN नहीं बताऊँगा मैं आपको। तो यहाँ पे आपको फिल क्या करना है यहाँ पे देख लीजिएगा, नेम में आपको यहाँ पे फिल कर देना है इंटरनेट, सिर्फ इंटरनेट जिस जिस उसमें फॉर्मेट में मैंने लिख रखा है आई कैपिटल एन स्मॉल वगैरह, उसी तरह आपको लिखना होगा। उसके बाद APN में आपको लिखना है Jio G P R S dot com, सब कुछ स्मॉल में रहेगा और बिना किसी स्पेस के Jio G P R S dot com इतना आपको लिख देना है और लिख के आपको ओके कर देना है, ठीक है। उसके बाद प्रॉक्सी में कुछ भी मत करना, पोर्ट में कुछ नहीं करना है, यूज़र नेम पासवर्ड में कुछ नहीं करना है, सर्वर में आपको कुछ भी नहीं लिखना है, एम एम एस सी में कुछ नहीं, एम एम एस प्रॉक्सी में कुछ नहीं, एम एम एस पोर्ट में कुछ नहीं, और एम सी सी और एम एन सी इनको तो आप गलती से भी मत छेड़ना, ये आपके एरिया कोड है, ये मत करना कि जैसे मेरे में वैसे ही कर दो, ये जैसे आपके में हो वैसे ही के वैसे ही रखना, कुछ भी मत छेड़ना है इनमें, चाहे जो भी डिजिट लिखी हो। उसके बाद आते हैं ऑथेंटिकेशन टाइप पर। तो ऑथेंटिकेशन टाइप में आपको पी ए पी और सी एच ए पी जो लास्ट वाला ऑप्शन है उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। इसको सेलेक्ट करने के बाद जो हमारा सबसे ज़रूरी ऑप्शन है वो है APN टाइप। अब APN टाइप पे आपको ये सब टाइप करना पड़ेगा, default comma M M S comma S U P L comma H I P R I comma F O T A comma C B S comma S M S M C X, सही है। ये आपको टाइप करना होगा बिना किसी स्पेस के, कॉमा दे दे के, ठीक है, और सब स्मॉल कैरेक्टर में होगा, आप देख के आराम से इसको टाइप कर सकते हो वीडियो पॉज करके। तो इसको टाइप करने के बाद आपको नीचे यहाँ पे APN प्रोटोकॉल के ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, तो आपको इसमें लास्ट वाला I P V four slash I P V six वाला सेलेक्ट कर लेना है, और APN रोमिंग प्रोटोकॉल भी आपको same I P V four slash I P V six. और उसके बाद नीचे बियरर, ये भी हमारा सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। तो इसमें आपको करना क्या है, सबसे पहले जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपका अनस्पेसिफाइड पे टिक रहेगा, ठीक है, अनस्पेसिफाइड पे टिक रहेगा, उसको आपको अनटिक कर देना है, अनटिक कर देना है। और उसके बाद इसके नीचे के जो आठ हैं एल टी ई से लेके जी पी आर एस तक, ये आपको आठों सेलेक्ट कर लेने हैं। और एकदम नीचे आप देखोगे तो आपको एक और दिखेगा one into R T T, ये आपको सेलेक्ट कर लेना है। इतने आपको बियरर यहाँ पे सेलेक्ट कर लेने हैं और इसको ओके कर देना है, ठीक है गाइस। ओके करने के बाद आपको अपना APN सेव कर लेना है और एक बार अपना डिवाइस रीस्टार्ट कर लेना है। बस इतना सा आपको करना है, सब कुछ करके रीस्टार्ट ज़रूर से कर लेना अपना डिवाइस। इतना करके आप अगर Jio 5G यूज़ कर रहे हो तो आप जो है नेटवर्क सेटिंग में उसको 4G सेलेक्ट कर लेना, जो भी आपकी नेटवर्क सेटिंग होती है उसके बाद ही APN को अप्लाई करना और मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर देना। ये प्रॉब्लम आपके में नहीं आएगी। जो भी अगर सर्वर की आती है या गेम में एंटर नहीं हो पाते हो या पिंग हाई आता है, सारी प्रॉब्लम आपकी ख़त्म हो जाएगी। एक बार ट्राई करिए और let me know, comment करके मेरे को बताइएगा कि प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हुई कि नहीं हुई है, क्योंकि पर्सनली मेरे में प्रॉब्लम आ रही थी, मैंने अपना APN चेंज किया तो मेरी जो भी प्रॉब्लम थी सब हट गई हैं। आप मेरे को बताइएगा कमेंट करके कि क्या ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा और क्या ये ट्रिक आपके में वर्क करी कि नहीं करी। अगर नहीं वर्क करी होगी तो उल्टा सीधा बोलने के बजाय आप मेरे को बता सकते हो, मैं और भी अलग तरीके के ट्रिक ला ले आऊँगा आपके लिए। मैं पहले से दो तीन ट्रिक ला चुका हूँ अनेबल टू मैच स्टार्ट या मैच स्टार्टिंग प्रॉब्लम के बारे में, लेकिन बहुत बंदों के में कोई कोई ट्रिक वर्क नहीं कर रही है। तो ये तीसरी ट्रिक है मेरी, होप ये आपके में भी वर्क करेगी। ना करे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, लेकिन अगर कर जाए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। चलिए फिर मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए धन्यवाद।